तो दोस्तों सीधे हम बात करने वाले हैं Tata consultancy services limited company के बारे में, that is TCS के बारे में। और टीसीएस के अंदर आज हमें यहाँ पर जो है वो प्रोविजनली ऑलमोस्ट डेढ़ से पौने दो परसेंट के अराउंड की यहाँ पर जो है वो हमें एक अच्छी खासी गिरावट और उसी के साथ काउंटर के अंदर आज हमें यहाँ पर ओवरऑल एक नेगेटिव परफॉर्मेंस और एक नेगेटिव क्लोजिंग भी जो है वो हमें देखने को मिली है। तो देखो दोस्तों, कल यहाँ पर जो है वो टीसीएस कंपनी ने अपने यहाँ पर क्वार्टर टू के रिजल्ट्स पोस्ट किए थे एंड आज यहाँ पर जो है वो हमें मार्केट का रिएक्शन आता हुआ देखने को मिल गया एंड स्टॉक जो है वो फोर थाउजेंड टू हंड्रेड रुपीज़ के सपोर्ट को ब्रेक करके उसके नीचे हमें क्लोज होता हुआ एंड सस्टेन भी करता हुआ देखने को मिला है। तो दोस्तों अब यहाँ से फर्दर विजन जो है वो टीसीएस का क्या रहेगा, क्या यहाँ पर गिरावट और हमें देखने को मिलेगी, अगर गिरावट होती है तो कहाँ तक की होगी, कहाँ से अच्छा खासा रिवर्सल और बाइंग अपॉर्चुनिटी मिलेगी, वो सब कुछ हम इसी वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे। लेकिन आगे बढ़े उसके पहले स्टिल अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लेना एंड बेल आइकन को भी हिट यहाँ पर कर लेना। अब देखो दोस्तों, टीसीएस के अंदर जो यहाँ पर हमें आज गिरावट देखने को मिली है क्वार्टर टू के रिजल्ट्स की वजह से, एंड रिजल्ट्स के अंदर हमें क्या देखने को मिला था कि सबसे वीकेस्ट पॉइंट था वो था कंपनी के margins, that means ultimately market share. अब सेकंड थिंग की अगर हम बात करें तो कल टीसीएस का जो यूएस मार्केट में लिस्टेड एडीआर है वो एट परसेंट तक नेगेटिव था, बट आज यहाँ पर हमें टीसीएस के अंदर उतना बड़ा कोई नेगेटिव रिएक्शन देखने को नहीं मिला। That means overall यहाँ पर हमें फिर भी थोड़ी सी स्ट्रेंथ देखने को मिल रही है। बट यहाँ पर हुआ क्या है तो टीसीएस ने फोर थाउजेंड टू हंड्रेड रुपीज़ के एक क्रूशियल सपोर्ट को यहाँ पर ब्रेक किया है, तो अब आने वाले टाइम में हमें शायद से डेफिनेटली जो है वो सेलिंग देखने को मिलेगी। तो अब यहाँ पर क्या सपोर्ट रहता है फोर वन डबल ज़ीरो। अगर फोर वन डबल ज़ीरो के लेवल्स को ब्रेक करके अगर मान लो टीसीएस नीचे निकलता है तो इस काउंटर के अंदर हमें यहाँ पर जो है वो अच्छी खासी एक बार के लिए सेलिंग फोर थाउजेंड एंड फोर thousand के नीचे फिर थर्टी एट हंड्रेड एंड उसके बाद जो है वो थर्टी सिक्स हंड्रेड तक की भी देखने को मिल जाएगी। सो एक ही इंपॉर्टेंट लेवल्स है जो आपको टीसीएस कंपनी के लिए ध्यान में रखने हैं।